नमस्कार, colonel Ajay, CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज के इस इवनिंग एपिसोड में हम चर्चा करेंगे जीरा, धनिया और छोटी इलायची के बारे में। दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंस डिजिटल चैनल है जो बयालीस कमोडिटीज पांच मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक पहुंचाता है। दोस्तों, हम इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस यानी भारतीय अनुसंधान पद्धति पद्धति और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर आपको विश्लेषण देते हैं, जो कि एक्यूरेसी उसकी विश्व में सबसे अधिक मानी जाती है। याद कीजिए दोस्तों, भारत सोने की चिड़िया के रूप में जाना जाता था और यदि आपको जानकर आश्चर्य होगा कि सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी तक भारत ग्लोबल जीडीपी का लगभग वन थर्ड हिस्सा कंट्रीब्यूट करता था, यानी लगभग पैंतीस प्रतिशत के आसपास। लेकिन लगातार विदेशी आक्रमणकारी और हमें हमारी विद्याओं को नष्ट भ्रष्ट करने की वजह से धीरे धीरे आज आज ये दो फिगर में भी नहीं रह गई है ग्लोबल जीडीपी में भारत का कंट्रीब्यूशन। तो दोस्तों, हमने लगभग बीस बाईस सालों से लगातार ये बीड़ा उठाया हुआ है कि हम भारतीय अनुसंधान पद्धति को पुनः जीवित करेंगे और इसका आपको परिचय कराएंगे और साथ-साथ एग्रो कमोडिटीज में इसकी सार्थकता विश्व प्रसिद्ध है। तो दोस्तों, आपको याद होगा जीरे पर हमारा पूर्वानुमान, धनिए पे हमारा पूर्वानुमान और छोटी इलायची पर हमारा पूर्वनाम पूर्वानुमान सत्य साबित हुआ। आज शाम तक <clears throat> छोटी इलायची को ऑक्शन में के समाचार मिले हैं कि कार्डमन प्लांटर एसोसिएशन संथानपारा में लगभग एक सौ बाईस लॉट आने के समाचार मिले हैं। कुल मात्रा बाईस हज़ार नौ सौ तिरानवे दशमलव आठ क्विंटल की बताई जा रही है। इसमें बीस बीस हज़ार दो सौ नौ दशमलव आठ के जी की मात्रा बिक्री हुई है। मैक्सिमम प्राइस दो सौ आठ और एवरेज प्राइस चौदह सौ सत्तावन रुपये बयासी पैसे बताई जा रही है। अब चर्चा धनिए के ऊपर। दोस्तों, धनिए के भाव में लगातार उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। धनिए के वायदे कारोबार में भी बहुत अच्छे तेजी नहीं रही है और बाजार में चर्चा है कि वायदा बाजार में हल्दी अब नई ऊंचाई पर नहीं पहुंचती तब तक धीरा धनिए में तेजी आने की संभावना नहीं है। <clears throat> कुछ व्यापारियों का कहना है कि गुजरात के मुख्य सेंटर्स में आज धनिए की आवक अधिक थी और मंडियों में बड़ी खरीदारी नहीं थी। गुजरात में सत्रह हज़ार से अठारह हज़ार बोरी, एक बोरी लगभग चालीस किलो की मानी जाती है और धनिया की आवक हुई और धनिया के भाव आज पच्चीस से तीस रुपए प्रति बीस किलोग्राम की गिरावट दर्ज हुई है। धनिया का औसत भाव गुजरात में चौदह सौ पचास से पंद्रह सौ पचास रुपए प्रति बीस किलो था। राजकोट मंडी में सात सौ अस्सी क्विंटल धनिया की आवक के समाचार हैं और भाव बारह सौ साठ से बचे सोलह सौ पाँच रुपये प्रति बीस किलोग्राम था। गोंडल मंडी में तेईस सौ चौवालीस क्विंटल की आवक है और भाव चौदह सौ इकहत्तर से सोलह सौ इक्यावन रुपये प्रति बीस किलो था।
जाम जोधपुर मंडी में भाव बारह चौदह सौ छब्बीस से रुपए प्रति बीस किलो और उच्चतम कीमत पंद्रह सौ छिहत्तर रुपये और औसत भाव पंद्रह सौ एक रुपये प्रति बीस किलोग्राम था। अमरेली मंडी में नौ सौ निन्यानवे से पंद्रह सौ इकतालीस, पंद्रह सौ बयालीस रुपये प्रति मान का व्यापार होने के समाचार मिल रहे हैं। जाम खंभालिया मंडी में बारह सौ से पंद्रह सौ तीस रुपये प्रति बीस किलोग्राम के भाव के व्यापार के समाचार मिल रहे हैं। जोधपुर आप, आपको याद होगा मित्रों कि लगभग तीन महीने पहले हमने सबसे पहले आपको धनिए में तीन गुना अधिक निर्यात के होने की अग्रिम सूचना दी थी, जो कि अक्सर सत्य साबित हुई और पिछले दो महीने में लगातार धनिए ने शानदार तेजी दर्ज हुई। अब एक बड़ा प्रश्न, क्या धनिए में मुनाफा वसूल कर लेना चाहिए या फिर अगस्त में धनिए में बड़ी तेज गिरावट या या बड़ी तेजी हो सकती है? विशेष रिपोर्ट के लिए करिए संपर्क। जहाँ तक जीरे का सवाल है, आज जीरे के कीमतों के अंदर उतार चढ़ाव देखा गया और वायदा बाजार में भी छः हज़ार के अंदर ही ट्रेडिंग हो रही थी। जीरे के बाजार में अभी कोई नया निर्यात का कोई समाचार नहीं मिला है और कुछ खबर ये भी मिल रही है कि जीरे से चीन, जीरे का आयात चीन से कुछ हो सकता है, लेकिन और ये आयात मंथ अगस्त के अंत अंत तक होने की संभावना है। लेकिन जीरे के आयात के बारे में ये कहा जाता है, जीरे चीन का जीरा आयात कर भारतीय बाजारों में खपत करना मुश्किल होगा, क्योंकि उसके ऊपर ड्यूटी लगने के बाद वो बहुत अधिक हो जाएगा। और जीरे का आयात अक्सर व्यापारी चीन से आयात कर दूसरे देशों में निर्यात करने के लिए भी चीन का जीरा आयात किया जाता है, लेकिन उसकी भी शर्तें कठिन हैं, क्योंकि उसके अंदर भी 25 परसेंट से अधिक का मुनाफा दर्ज करने के बाद ही चीन के जीरे को पुनर्निर्यात करना संभव हो पाता है, अन्यथा भारतीय बाजारों के हिसाब से उसके ऊपर आयात शुल्क लगता है। तो दोस्तों, लेकिन उसके बावजूद भी जीरे का आयात चीन से अक्सर होता है। दोस्तों, स्थानीय बाजारों में अभी भी जीरे की कीमतें अधिक है और आने वाले समय में बाजार का रुख इस बात पर निर्भर करेगा कि आयातित जीरा लोकल मार्केट में खपेगा या उसका निर्यात होगा। जीरा निर्यात का भाव बारह हजार रुपये प्रति बीस किलोग्राम है और इसके भाव पर कोई खास अभी ट्रेडिंग के समाचार नहीं है। गुजरात के अंदर बीस रुपये करेक्शन पचास से सौ रुपये प्रति बीस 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 किलोग्राम की गिरावट होने के समाचार हैं। ऊंझा मंडी में जीरे के भाव ग्यारह हज़ार से ग्यारह हज़ार एक सौ प्रति बीस बीस किलो और बेस्ट क्वालिटी का भाव ग्यारह हज़ार पाँच सौ से ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये प्रति बीस किलोग्राम है। गोंडल मंडी में आज भाव एक हज़ार दस हज़ार पाँच सौ छब्बीस से ग्यारह सौ ग्यारह हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपये प्रति बीस किलो। राजकोट मंडी में सत्तानवे सौ से ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये प्रति बीस किलोग्राम के हैं। तो दोस्तों, हलवद मंडी में जीरे के भाव दस हज़ार से ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति बीस किलो के भाव बताए जा रहे हैं। मोरबी मंडी में तिरसठ सौ पचास से ग्यारह हज़ार रुपये प्रति बीस किलोग्राम के भाव जीरे के बताए जा रहे हैं। दोस्तों, आने वाले एक से डेढ़ महीना जीरा, धनिया और इलायची के अंदर बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। क्या ये तेजी का होगा या मंदी का? दोस्तों, हमारा प्रयास हमेशा रहा है कि आपको बाजारों की खबरों से रूबरू कराया जाए, अग्रिम विश्लेषण दिया जाए, लेकिन हर बार निःशुल्क विश्लेषण देना संभव नहीं होता है। पेड रिपोर्ट के लिए आप आज ही संपर्क कर लें। All the very best, good luck, happy trading.